Hello दोस्तों, इस video में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने कंप्यूटर में या लैपटॉप में विंडोज़ अपडेट को permanently कैसे बंद कर सकते हैं। क्योंकि दोस्तों अगर हमारे कंप्यूटर में या लैपटॉप में विंडोज़ अगर लगातार अपडेट होता रहता है तो हमारे कंप्यूटर का काफ़ी सारा इंटरनेट यूज़ हो जाता है और हमारे कंप्यूटर की काफ़ी सारी बैटरी खर्च हो जाती है। तो दोस्तों मैं आपको सिर्फ एक मेथड बताऊंगा जिससे आपका जो विंडोज़ अपडेट है वो permanently बंद हो जाएगा। तो दोस्तों विंडोज़ अपडेट को बंद करने के लिए आप यहाँ सर्चिंग के ऑप्शन पे आ जाइए और यहाँ पे आने के बाद आपको लिखना है सर्विसेज। सर्विसेज आ जाएगा। ये देखिए दोस्तों, इसी प्रकार आपको चले जाना है। यहाँ पे जाने के बाद दोस्तों इसको पहले लोड होने दीजिए। यहाँ पे दोस्तों आने के बाद आपको नीचे एकदम आ जाना है। नीचे विंडोज़ अपडेट का एक ऑप्शन मिलेगा, एकदम नीचे आ जाइए। यहाँ पे आपको नीचे में एक विंडोज़ अपडेट का ऑप्शन मिलेगा, उसको देख लीजिएगा। ये देखिए दोस्तों, विंडोज़ अपडेट का ऑप्शन मिल गया। इसी के ऊपर आप क्लिक करके इसको ओपन कर लीजिए। यहाँ पे आने के बाद दोस्तों यहाँ पे मैनुअल लिखा होगा, तो हमको इसको डिसेबल करना है। डिसेबल करने के बाद दोस्तों यहाँ पे रनिंग दिखा रहा है, इसको आप स्टॉप कर दीजिए। इसको स्टॉप करने के बाद एक बार अप्लाई कर दीजिए। अप्लाई करने के बाद दोस्तों ओके कर दीजिए। तो दोस्तों अगर आप इतनी प्रोसेस कर लेते हैं तो आपका जो विंडोज़ होगा वो आपका अपडेट होना बंद हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों अगर आपको फिर से अपना विंडोज़ अब फिर से अपडेट करना होगा तो आप यहाँ से जाकर इसको फिर से इसको इनेबल और इसको स्टार्ट और फिर से अप्लाई करके ओके कर दीजिएगा। आपका विंडोज़ फिर से दोस्तों अपडेट होना स्टार्ट हो जाएगा। तो दोस्तों इसी तरह हम अपने कंप्यूटर में या लैपटॉप में विंडोज़ अपडेट को बंद कर सकते हैं और चालू कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की video में इतना ही। होप आपको ये छोटी सी वीडियो पसंद आई। अगर दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा इसको लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।